मेरे पहरे देश वासियों नमस्कार कोरोना की दूसरी वेव और दूसरी वेव से हम भारत वासियों के लड़ाई जारी है दुनिया के अनेग भारत भी इस लड़ाई के दोरान बहुत बड़ी पीड़ा से गुज़रा है हम में से कई लोगों ने अपने परीजनों को अपने परीचितों को खोया है ऐसे सभी परिवारों के साथ मेरी पूरी संवेदना है साथियों बीते सो वर्षों में आई यह सबसे बड़ी महामारी है त्रास्दी है इस तरह की महामारी आधुनिक विश्व ने न देखी थी न अनुभव की थी इतनी बड़ी वैश्विक महामारी से हमारा देश कई मोर्चों पर एक साथ लड़ा है कोविड अस्पताल बनाने से लेकर आई स्यू बेट्स की संख्या बढ़ानी हो भारत में वेंटिलेटर बनाने से लेकर टेस्टिंग लैप्स का एक बहुत बड़ा नेट्वर्क तयार करना हो कोविड से लड़ने के लिए बीते सबा साल में ही देश में एक नया हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्टर तयार किया गया है सेकंड वेव के दौरान अप्रेल और मई के महने में भारत में मेडिकल ऑक्सिजन की डिमांड अग कल्पनिय रुप से बढ़ गई थी भारत के इतिहास में कभी भी इतनी मात्रा में मेडिकल ऑक्सिजन की जरुरत कभी भी महसुस नहीं की गई इस जरुरत को पूरा करने के लिए युद्ध स्तर पर काम किया गया सरकार के सभी तंत्र लगे ऑक्सिजन रेल चलाई गई कि एरफोर्स के विमानों को लगाया गया नव सेना को लगाया गया बहुती कम समय में लिक्वीड मेडिकल ऑक्सिजन के प्रोड़क्शन में दस गुना से जादा बढ़ाया गया दुनिया के हर कौने से जहां कहीं से भी जो कुछ भी उपलब्द हो सकता था उसको प्राप्त करने का भर्सक प्रयास किया गया लाया गया इसी तरह जरुरी दमाओं के प्रोड़क्शन को कई गुना बढ़ाया गया विदेशों में जहां भी दवाईया उपलब्द हो, वहां से उन्हें लाने में कोई कोर कसर बाकी नहीं छोड़ी गई साथियों, कोरोना जैसे अद्रश्य और रूप बदलने वाले दुश्मन के खिलाब लड़ाई में सबसे प्रभावी हत्यार कोवीड प्रोटोकॉल है, मास्क, दोगज की दूरी और बाकी सारी सावधानिया उसका पालन ही है इस लड़ाई में वैक्सिन हमारे लिए सुरक्षा कबच की तरह है आज पूरे विश्व में वैक्सिन के लिए जो मांग है उसकी तुलना में उत्पादन करने वाले देश और वैक्सिन बनाने वाली कमपनिया बहुत कम हैं, इनी इनी हैं कल्पना करिए कि अभी हमारे पास भारत में बनी वैक्सिन नहीं होती, तो आज भारत जैसे विशाज देश में क्या होता? आप पिछले 50-60 साल का इतिहाद देखेंगे, तो पता चलेगा कि भारत को विदेशों से वैक्सिन प्राप्त करने में बसंकों लग जाते थे, विदेशों में वैक्सिन का काम पूरा हो जाता था, तब भी हमारे देश में वैक्सिनेशन का काम शुरू भी नहीं हो पाता था, पोलियों की वैक्सिन हो, स्मॉल पॉक्स जहां गाव में हम इसको चेचक कहते हैं, चेचक की वैक्सिन हो, हैपिटाइटिस B की वैक्सिन हो, इनके लिए देश वाश्यों ने दसकों तक इंतजार किया था, जब 2014 में देश वाश्यों ने हमें सेवा का अउसर दिया, तो भारत में वैक्सिनेशन का कवरेश, जब 2014 में भारत में वैक्सिनेशन का कवरेट सिर्फ साथ परसंड के आस्पास था, साथ प्रतिशत के आस्पास था, और हमारी दृष्टी में यह बहुत चिंता की बात थी है, जिस रप्तार से भारत का टिका करण कारेकम चल रहा था, उस रप्तार से देश को सत्प्रतिशत टिका करण कवरेट का लक्षा हासिल करने में करीब करीब 40 साल लग जाते हैं, हमने इस समस्या के समाधान के लिए मिशन इंद्र धनुस को लॉंच किया, हमने ताय किया कि मिशन इंद्र धनुस के मांदम से युद्धस्तर पर वैक्षिनेशन किया जाएगा, और देश में जिसको भी वैक्षिनेशन की जरूत है, उसे वैक्षिन देने का प्रयास होगा, हमने मिशन मोड में काम किया, और सिर्फ पांच-छे साल में ही वैक्षिनेशन कवरेज साट प्रतिशत से बढ़कर नब्बे प्रतिशत से भी जादा हो गई, साट से नब्बे यानि हमने वैक्षिनेशन की स्पीड भी बढ़ाई और दायरा भी बढ़ाया, हमने बच्चों को कई जान लेनवा बिमारियों से बचाने के लिए, कई नए टिकों का भी भारत के टिका करना भ्यान का इस्था बना दिया, हमने इसलिए किया क्योंकि हमें हमारे देश के बच्चों की चिंता थी गरीब की चिंता थी गरीब के उन बच्चों की चिंता थी जिने कभी टीका लगी नहीं पाता था हम शत्र प्रतिशत तीका कवरेज की तरब भड़ रहे थे कि कोरोना वाइरस ने हमें घेर लिया देश नहीं दुनिया के सामने फिर पुरानी आशंकाएं घेरने लगी कि अब भारत कैसे इतनी बड़ी आबादी को बचा पाएगा लेकिन साथियों जब नियत साफ होती हैं निती स्पस्ट होती हैं निरंतर परिश्रम होता है तो नतीजे भी मिलते हैं हर आशंका को दरकिनार करके भारत ने एक साल के भीतर ही एक नहीं बलकि दो मेड इन इंडिया वैक्सिन लाउंच कर दी हमारे देश ने देश के वैज्ञानिकों ने ये दिखा दिया कि भारत बड़े बड़े देशों से पीछे नहीं है आज जब मैं आप से बात कर रहा हूं तो देश में 23 करोड से ज़्यादा वैक्सिन की डोज दी जा चुकी है 23 करोड साथियों हमारे यहां कहा जाता है विश्वासे न सिद्धी अर्थात हमारे प्रयासों में हमें सफलता तब मिलती हैं जब हमें स्वयम पर विश्वास होता है हमें पुरा विश्वास था कि हमारे वैज्ञानिक बहुती कम समय में वैक्सिन बनाने में सफलता हासिल कर लेंगे इसी विश्वास के चलते जब हमारे वैज्ञानिक अपना रिसर्च वर्क करी रहे थे तबी हमने लॉजिस्टिक्स और दूसरी तैयारियां शुरू कर दी थी आप सब भली भाती जानते हैं कि पिछले साल याने एक साल पहले पिछले साल अप्रिल में जब कोरोना के कुछी हजार केस थे उसी समय वैक्सिन टास्ट फोर्स का गठन कर दिया गया था भारत में भारत के लिए वैक्सिन बनाने वाली कंपनियों को सरकार ने हर तरह से सपूर्ड किया वैक्सिन निर्माताओं को क्लिनिकल ट्रायल में मदद की गई रिशर्ट और डेवलप्मेंट के लिए जरूरी फंड दिया गया हर स्तर पर सरकार उनके साथ कंदे से कंधा मिला कर चली आत्म निर्भर भारत पैकेज के तहट मिशन कोविड सुरक्षा के माद्यम से भी उन्हें हजारों करोड रुपय उपलब्द कराए गए पिछले काफी समय से देश लगातार जो प्रयास और परिश्रम कर रहा है उससे आने वाले दिनों में वैक्सिन की सप्लाई और भी ज़्यादा बढ़ने वाली है आज देश में साथ कंपनिया विभिन्न प्रकार की वैक्सिन का प्रोडॉक्षन कर रही है तीन और वैक्सिन का ट्रैल भी एडवांस स्टेज पर चल रहा है वैक्सिन की उपलब्दता बढ़ाने के लिए दूसरे देशों की कंपनियों से भी वैक्सिन खरेद्य की प्रक्रिया को तेज किया गया है इधर हाल के दिनों में कुछ एक्सपर्स द्वारा हमारे बच्चों को लेकर भी चिंता जताई गई है इस दिशा में भी दो वैक्सिन का ट्रायल तेजी से चल रहा है इसके अलावा अभी देश में एक नेजल वैक्सिन नेजल वैक्सिन पर भी रिसर्च जारी है इसे सिरीन से न देकर नाक में स्प्रे किया जाएगा देश को अगर निकट भविष में इस वैक्सिन पर सफलता मिलती है तो इससे भारत के वैक्सिन अभ्यान में और जादा तेजी आएगी साथियों इतने कम समय में वैक्सिन बनाना अपने आप में पूरी मानवता के लिए बहुत बड़ी उपलब्दी है लेकिन इसकी अपनी सिमाय भी है वैक्सिन बनने के बाद भी दुनिया के बहुत कम देशों में वैक्सिनेशन प्रारम हुआ और जादा तर सम्रुद्ध देशों में ही शुरू हुआ डब्ली उचो ने वैक्सिनेशन को लेकर गाइडलाइंज दी वैज्ञानिकों के वैज्ञानिकों ने वैक्सिनेशन की रुप्रेखा रखी और भारत ने भी जो अन्य देशों की बेस्ट प्राक्रिस थी विश्व स्वास्त संगर्षन डब्ली उचो के मानक थे उसी आधार पर चरण बद्ध तरीके से वैक्सिनेशन करना तहे किया केंद्र सरकार ने मुख्यमंत्रियों के साथ हुई अनेकों बैठकों से जो सुझाओ मिले संसत के विविन दनों के साथ्यों द्वारा जो सुझाओ मिले उसका भी पुरा ध्यान डखा इसके बाद ही ये तै हुआ कि जिने कोरोना से जादा खत्रा है उन्हें प्रात्थिक्ता दी जाएगी इसलिए ही हेल्थ वर्कर्स, फ्रंट लाइन वर्कर्स, साथ वर्ष के आयू से जादा के नागरीक, बीमारियों से ग्रत्रित, पैटालिस वर्ष से जादा आयू के नागरीक, इन सभी को वैक्सिन पहले लगनी शुरू होगी आप कल्पना कर सकते हैं कि अगर कोरोना की दूसरी वेव से पहले हमारे फ्रंट लाइन वर्कर्स को वैक्सिन नहीं लगी होती, तो क्या होता? सोचिये, हमारे डॉक्टर, नर्सिंग स्टाप को वैक्सिन ना लगी, तो क्या होता? अस्पतालों में सफाई करने वाले हमारे भाई बहनों को, एंबुलन्स के हमारे ड्राइवर्स भाई बहनों को वैक्सिन ना लगी होती, तो क्या होता? जादा से जादा हेल्थ वर्कर्स को वैक्शिनेशन होने की वज़त से ही वो निश्चिन्थ होकर दूसरों की सेवा में लग पाएं, लाखों देश वास्यों का जीवन बचा पाएं लेकिन देश में कम होते कोरोना के मामलों के बीच केंद्र सरकार के सामने अलग-अलग सुझाओ भी आने लगे, बिन-बिन मांगे होने लगी, पूछा जाने लगा, सब कुछ भारत सरकारी क्यों तै कर रही है, राज्य सरकारों को छूट क्यों नहीं दी जा रही है, राज्य सरकारों को लॉकडाउन की छूट क्यों नहीं मिल रही है, One size does not fit all जैसी बाते भी कही गई दलिल ये दी गई कि सम्विधान में चुकी हेल्थ आरोग्य प्रमुक रूप से राज्य का विशय है इसलिए अच्छा है कि सब राज्य ही करें इसलिए इस दिशा में एक सुरुवात की गई भारत सरकार ने एक ब्रहत गाइडलाइन बना कर राज्यों को दी ताकि राज्य अपनी आवशक्ता और सुविधा के अनुसार काम कर सके स्थानिय स्थर पर कोरोना करिफ्यू लगाना हो माइक्रो कंटेन्मेंट जोन बनाना हो इलाज से जूड़ी व्यवस्ताएं हो भारत सरकार ने राज्यों की इन मांगों को स्विकार किया साथियों इस साल सोला जन्वरी से शुरू होकर अप्रिल महिने के अन्त तक भारत का वैक्सिनेशन कारक्रम मुख्य तह केंद्र सरकार की देख रख में ही चला सभी को मुप्त वैक्सिन लगाने के मार्क पर देश आगे बढ़ रहा था देश के नागरिक भी अनुशाथन का पालन करते हुए अपनी बारी आने पर वैक्सिन लगवा रहे थे इस बीच कही राज्य सरकारों ने भी कहा कि वैक्सिन का काम डिसेंट्रिलाइज किया जाए और राज्यों पर छोड़ दिया जाए तरह तरह के स्वरूठे जैसे कि वैक्सिनेशन के लिए एज ग्रूप क्यों बनाए गए दूसरी तरफ किसे ने कहा कि उम्र की सीमा आखिर केंदर सरकार ही क्यों तै करें कुछ आवाजे तो ऐसी भी उठी कि बुजुर्गों का वैक्सिनेशन पहले क्यों हो रहा है बाती भांती के दभाव भी बनाए गए देश के मिडिया में मिडिया के एक वर्ग ने इसे केम्पेन के रुप में भी चलाया साथ यो काफी चिंतन मनन के बात इस बात पर सहमती बनी कि राज्य सरकारें अपनी तरफ से भी प्रयास करना चाहती हैं तो भारत सरकार को क्यों इत्राज हो और भारत सरकार इत्राज क्यों करें राज्यों की इस मांग को देखते हुए उनके आगरव को ध्यान में रखते हुए 16 जनवरी से जो विवस्ता चली आ रही थी उसमें प्रोग के तोर पर एक बड़लाव किया गया हमने सोचा कि राज्ये ये मांग कर रहे हैं उनका उत्सा है तो चलो भाई 25 प्रतिशत का काम उन्हीं को सौपृत कर दिया जाए उन्हीं को दे दिया जाए स्वाबाव किया है एक माई से राज्यों को 25 प्रतिशत काम उनके हवाले कर दिया गया उसे पुरा करने के लिए उन्होंने अपने अपने तरीके से प्रयास भी किये इतने बड़े काम में किस तरह की कठिनाईया आती हैं ये भी उनके ध्यान में आने लगा उनको पता चला पूरी दुनिया में वैक्सिन की क्या सिती है इसकी सच्चाई से भी राज्य परिचीद हुए और हमने देखा एक तरफ मई में सेकंड वेव दूसरी तरफ वैक्सिन के लिए लोगों का बढ़ता रुजान और तीसरी तरफ राज्य सरकारों की कठिनाईयां मई में दो सब्ता बित्ते बित्ते कुछ राज्य खुले मन से ये कहने लगे कि पहले वाली व्यवस्ता ही अच्छी थी दीरे दीरे इसमें कही राज्य सरकारें जूडती चली गई वैक्सिन का काम राज्यों पर छोड़ा जाए जो इसकी वकालत कर रहे थे उनके विचार भी बदलने लगे एक अच्छी बात रही कि समय रहते राज्य पुनर विचार की मांग के साथ फिर आगे आए राज्यों की इस मांग पर हमने भी सोचा कि देश्वाश्यों को तकलीफ ना हो सुचारू रूप से उनका वैक्सिनेशन हो इसके लिए एक माई के पहले वाली याने एक माई के पहले 16 जनवरी से अप्रिल अंतर तक जो व्यवस्ता थी पहले वाली पुरानी व्यवस्ता को फिर से खुल लागू किया जाए साथियों आज ये निर्णे लिया गया है कि राज्यों के पास वैक्सिनेशन से जुड़ा जो 25 प्रतिशत काम था उसकी जिम्मेदारी भी भारत सरकार उठाएगी ये व्यवस्ता आने वाले दो सप्ता में लागू की जाएगी इन दो सप्ता में केंद्रव और राज्य सरकारे मिलकर नई गाइडलेंज के अनुसार आवश्यक तैयारी कर लेंगी संयोग है कि दो सप्ता बात 21 जून को ही अंतर राश्य योग दिवस भी है 21 जून सुमवार से देश के हर राज में 18 वर्षे उपर की उम्र के सभी नागरिकों के लिए भारत सरकार राज्यों को मुप्त वैक्सिन मुहया कराएगी वैक्सिन निर्माताओं से कुल वैक्सिन उत्पादन का 75 प्रतिशत हिस्सा भारत सरकार खुद ही खरिद कर राज्य सरकारों को मुप्त देगी यानि देश की किसी भी राज्य सरकार को वैक्सिन पर कुछ भी खर्च नहीं करना होगा अब तक देश के करोडों लोगों को मुप्त वैक्सिन मिली हैं अब 18 वर्ष की आउ के लोग भी इसमें जुड़ जाएंगे सभी देश वाच्चों के लिए भारत सरकार ही मुप्त वैक्सिन उपलब्त करवाएगी गरीब हो निम्न मद्यंबर्ग हो मद्यंबर्ग हो या फिर उच्चवर्ग भारत सरकार की अभ्यान में मुप्त वैक्सिन ही लगाई जाएगी हाँ जो व्यक्ति मुप्त मैं वैक्सिन नहीं लगवाना चाहते हैं प्राइवेट अस्पताल में वैक्सिन लगवाना चाहते हैं उनका भी ध्यान रखा गया है देश में बन रही वैक्सिन में से 25 प्रतीशत प्राइवेट सेक्टर के अस्पताल सीधे ले पाएं ये व्यवस्ता जारी रहेगी प्राइवेट अस्पताल वैक्सिन की निर्धारित कीबत के उपरांट एक डोज पर अधिक्तम एक सो पचास रुप्ये ही सर्विस चार्ज ले सकेंगे इस्टी निगरानी करने का काम राज्य सरकारों के पास ही रहेगा साथियों हमारे सास्त्रों में कहा गया है प्राप्ये आपदम न व्यथते कदाचित उद्योगम अनू इच्छती चा प्रमत्त अर्थात विजेता आपदा आने पर उससे परेशान होकर हार नहीं मानते बलकि उद्यम करते हैं परिश्रम करते हैं और परिश्थिती पर जीत हासिल करते हैं कोरोना से लड़ाई में 130 करोड से अधिक भारतियों ने अभी तक की यात्रा आपसी सहयोग दिन रात महनत करके तै की हैं आगे भी हमारा रास्ता हमारे स्वरम और सहयोग से ही मजबुत होगा हम वैक्सिन प्राप्त करने की गती भी बढ़ाएंगे और वैक्सिनेशन अभ्यान को भी और गती देंगे हमें याद रखना है कि भारत में वैक्सिनेशन की रफ्तार आज भी दुनिया में बहुत तेज हैं अनेग विक्षित देशों से भी तेज हैं हमने जो टेकनोलोजी प्लेटफरम बनाया है कोविन उसकी भी पूरी दुनिया में चर्चा हो रही है अनेग देशों ने भारत के इस प्लेटफरम को इस्तिमाल करने में रुची भी दिखाई हैं हम सब देख रहे हैं कि वैक्षिन की एक एक डोज कितनी महत्वपों हैं हर डोज से एक जिंदगी जुड़ी हुई है केंद्र सरकार ने ये व्यवस्ता भी बनाई हैं कि हर राच को कुछ सब्ता पहले ही बता दिया जाएगा कि उसे कब कितनी डोज मिलने वाली है मानवता के इस पवित्र कार्य में वाद विवाद और राजनितिक छीटा कसी से ऐसी बातों को कोई भी अच्छा नहीं मानता है वैक्सिन की उपलब्दता के अनुसार पूरे अनुसासन के साथ वैक्सिन लगती रहें देश के हर नागरी तक हम पहुँच सके कि हर सरकार हर जन प्रतिनी दी हर प्रशासन की सामुहिक जिम्मेदारी है प्रिय देश वासियों टीका करण के अलावा आज एक और बड़े फैसले में उस फैसले से मैं आपको अवगत कराना चाहता हूँ पिछले वर्ष जब करोना के कारण लोकडाउन लगाना पड़ा था तो प्रधान मंत्री गरीब कल्यान अन्य योजना के तहर आठ महिने तक असी करोड से अधिक देश वासियों को मुप्त राशन की ववत्ता हमारे देश ने की थी इस वर्ष भी दूसरी वेव के कारण मैं और जून के लिए भी इस योजना का विस्तार किया गया था आज सरकार ने फैसला दिया है कि प्रधान मंत्री गरीब कल्यान अन्य योजना को अब दिपावली तक आगे बढ़ाये जाएगा महामारी के इस समय में सरकार गरीब की हर जरुरत के साथ उसका साथ ही बनकर खड़ी है यानि नवंबर तक असी करोड से अधिक देशवासियों को हर महिने तए मात्रा में मुप्त अनाज उपलब्दक होगा इस प्रयास का मकसद यही है कि मेरे किसी भी गरीब भाई बहन को उसके परिवार को भूखा सोना ना पड़े साथियों देश में हो रहे इन प्रयासों के बीच कई छेत्रों से वैक्सिन को लेकर भ्रम और अफ्वाओं की जानकारी चिंता बढ़ाती है यह चिंता भी मैं आपके सामने व्यक्त करदा चाहता हूँ जब से भारत में वैक्सिन पर काम शुरू हुआ तब ही से कुछ लोगों द्वारा ऐसी बाते कही गई जिससे आम लोगों के मन में शंका पैदा हो। कोशिच यह भी हुई कि भारत के वैक्सिन निर्मारताओं का होसला पस्त पढ़ जाए और उनके सामने अनेक प्रकार की बाधाएं आये जब भारत की वैक्सिन आई तो अनेक माध्यमों से शंका आशंका को और बढ़ाया गया वैक्सिन न लगवाने के लिए भाती भाती के तर्क प्रचारित किये गये इने भी देश देख रहा है जो लोग वैक्सिन को लेकर आशंका प्यदा कर रहे हैं अप्वाएं फेला रहे हैं वो भोले भाले भाई बहनों के जीवन के साथ बहुत बड़ा खिलवार कर रहे हैं ऐसी अप्वाओं से सतर्क रहने की जरुवत है मैं भी आप सबसे समाज के प्रबुद्ध लोगों से युवाओं से अनुरोग तरता हूं कि आप भी वैक्सिन को लेकर जागरुकता बढ़ाने में सहयोग करें अभी कई जगों पर कोरोना करफू में धिल दी जा रही है लेकिन इसका मटलब ये नहीं कि हमारे बीच से कोरोना चला गया है हमें सावधान भी रहना है और कोरोना से बचाव के नियमों का भी सक्ति से पानन करते रहना है मुझे पूरा विश्वास है हम सब कोरोना से इस जंग में जीतेंगे भारत कोरोना से जीतेगा इनी सुपकामराओं के साथ आप सभी देश्वासियों का बहुत बहुत धन्यवाद